दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में स्वागत है। और आज का ये वीडियो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, खासकर जो लोग क्रिप्टो करेंसी या बिटकॉइन में काम करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली जो न्यूज़ है फ्रेंड्स, आप लोगों ने देखा ही होगा कि आप सभी लोग यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा घबरा गए हैं कि बाइनेंस ने आखिर ये क्यों यहाँ पर एक्शन लिया है कि कोई भी अमेरिका का क्रिप्टो करेंसी का यूज़र जो भी बाइनेंस exchange पर ट्रेडिंग करता है वो अब नहीं कर पाएगा। इसकी क्या वजह है? सबसे बड़ी वजह यह है फ्रेंड्स कि अमेरिका एक बहुत बड़ा कंट्री है और क्रिप्टो करेंसी में भी बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट होता है, बहुत ही ज़्यादा ट्रेडर हैं और बहुत बड़े-बड़े ट्रेडर हैं हम कह सकते हैं। तो उन लोगों ने क्या किया है, यहाँ पर जो सीजेड जी का कहना है, जो बाइनेंस के सीईओ हैं, उनका ये थोड़ा सा कहना है कि यहाँ पर पंप डंप ज़्यादा करते हैं, बाइनेंस coin को डंप कर देते हैं, उनके जो और पर्टिकुलर coin है उनको डंप कर देते हैं, और जो बाइनेंस पर लिस्टेड coin है उनको भी कहीं ना कहीं डंपिंग यहाँ पर देखने को मिलती है। तो इसकी वजह से ये मेन वजह कह सकते हैं। और भी कई रीजन इन्होंने बताए हैं। इन्होंने ये भी रीज़न बताया है कि अमेरिका कंट्री की जो टर्म्स और कंडीशन है, रूल और रेगुलेशंस हैं क्रिप्टो करेंसी को लेकर के, एक्सचेंजों को लेकर के, तो कुछ ना कुछ यहाँ पर बात हुई है अमेरिकन कंट्री से, और उसी सब चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर क्या है, बाइनेंस के सीजेड जो है सीईओ, इन्होंने यहाँ पर क्या कहा है कि हम अपना exchange वहाँ पर बंद कर रहे हैं, कोई भी अमेरिका कंट्री का यूज़र जो है वो बाइनेंस exchange पर ट्रेडिंग नहीं कर पाएगा। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी ट्रेडिंग बंद हो जाएगी। अभी तीन महीने का यहाँ पर टाइम मिला है, मतलब आप तीन महीने तक डिपॉजिट विड्रॉल अपने coin सेल करके और वहां पर एग्जिट कर सकते हैं। और खुशखबरी यह है फ्रेंड्स कि बाइनेंस यहां पर अनाउंसमेंट ऑलरेडी कर चुका है कि हम एक उनके कंट्री के लिए, मतलब अमेरिका कंट्री के लिए एक स्पेशल वहां पर exchange बनेगा बाइनेंस के नाम से, तो उस पर क्या करेंगे, अमेरिकन वहां पर ट्रेडिंग करेंगे और उसका एडवांटेज ले पाएंगे। अब यहाँ पर जो बात आती है फ्रेंड्स की जो पंपिंग डंपिंग हो रही है, अभी आपने देखा होगा कि अमेरिका में अभी यहाँ पर सब यूज़र्स जगे नहीं होंगे और सुबह शाम या जो भी चीज़ें हैं लोग सो रहे हैं, तो आप खुद सोचिए कि जो लोग जग रहे हैं एक निगेटिव क्रिएट हो चुका है मार्केट में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं लोग, सेल करेंगे। आप खुद सोचिए कि जब इंडिया में जेप्पे ने या कोई भी exchange अनाउंसमेंट करता है कि हम इसको यहाँ पर बंद कर रहे हैं और मैं दो तीन महीने का टाइम देता हूँ। एक एग्जाम्पल बताता हूँ, आप सभी को याद होगा जब आरबीआई ने अनाउंसमेंट किया था कि हम अब विड्रॉल और डिपॉजिट की सर्विस नहीं देंगे, उस दिन क्या हुआ था आपको याद होगा बहुत अच्छे से, बिटकॉइन में डंपिंग इतनी ज़बरदस्त आई थी जब्पे पर और भी कई एक्सचेंजों पर आपने देखा होगा और उसकी भी अपडेट हमने दिया था। तो वही चीज़ आज भी हुई है। आप लोगों को एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि आपने देखा होगा इतने दिनों से क्रिप्टो करेंसी मार्केट में कभी पॉजिटिव न्यूज़ आती है, कभी निगेटिव न्यूज़ आती है। उसमें होता क्या है, पंप होता है कोई coin, कोई coin Dump होता है। और अभी कल जो मैंने टेलीग्राम पे यहाँ पर पोस्ट किया था, आप लोगों भी ने देखा होगा कि यहाँ पर जो वक्त है वो जुलाई में start कर रहा है अपना ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म। तो वो एक पॉजिटिव माहौल बहुत ही अच्छा बन गया था कल की डेट में। और उसमें हमने बताया भी था कि बिटकॉइन यहाँ से मूव ज़रूर करेगा, क्योंकि रीज़न है कि मार्केट में एक फोमो ज़रूर क्रिएट होता है। जैसे ही कोई फोमो क्रिएट होता है वहाँ पर बिटकॉइन का प्राइस ऊपर जाने के ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। तो वहाँ पर आपने देखा 8500 डॉलर का फर्स्ट टारगेट दिया और नियर अबाउट 8500 डॉलर को टच कर चुका है बिटकॉइन। और आप देख सकते हैं वहां पर भी मैंने बताया था कि ऑल्ट coin वहां से Dump होंगे। ऐसा नहीं है कि आज जो बाइनेंस का यहाँ पर अनाउंसमेंट हुआ है, अमेरिका कंट्री का ट्रेडिंग बंद हो गया है, ये मुझे नहीं पता था। लेकिन कल की जो न्यूज़ आई थी यहाँ पर बक्ट प्लेटफॉर्म की, उन्हों उनकी वजह से, उस न्यूज़ की वजह से मैंने बता दिया था कि 5 से 7 परसेंट ऑल्ट coin Dump कर सकते हैं और कुछ coin 10 percent Dump हो सकते हैं। तो वो चीज़ तो हुई, लेकिन एक और बड़ा सपोर्ट मिला कि अमेरिका कंट्री में बाइनेंस exchange क्या हो जा रहा है, यहाँ पर बंद हो जाएगा। तो उसका दोनों को मिला करके इफेक्ट देखने को मिला मार्केट में और अल्ट coin में डंपिंग आई। अब हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर हमने टेलीग्राम ग्रुप में कई सारे सिग्नल और हमेशा मैं एंट्री एग्जिट करवा देता हूँ। आपने अभी भी देखा होगा कई सारे सिग्नल्स दिए, वहां पर प्रॉफिट मिले और मैंने एग्जिट करवा दिया। आप खुद सोचिए कि अगर आप एग्जिट नहीं करेंगे तो आप coin में फंस जाएंगे। हमेशा आपको प्रॉफिट नहीं हो सकता है, हमेशा आपको लॉस भी नहीं हो सकता है, लेकिन ये कोशिश कीजिए कि थोड़ा सा एक्टिव रहिए, थोड़ा सा भी प्रॉफिट मिले बाहर हो जाइए। इसी की वजह है कि आप सेफुली यहाँ पर ट्रेड कर पाते हैं और आपको इसका एडवांटेज मिलता है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर फ्रेंड्स की जो बिटकॉइन पंप हुआ है, बक्ट प्लेटफॉर्म की जो न्यूज़ है, उसका क्या इफेक्ट पड़ सकता है। आप खुद सोचिए कि बक्ट एक बहुत बड़ा exchange होने वाला है आने वाले टाइम में, बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत बड़ी चीज़ है, न्यूयॉर्क स्टॉक exchange है, वर्ल्ड का नंबर वन स्टॉक exchange है, वो खुद आ रहा है। आप खुद सोचिए, बहुत बड़ी चीज़ मैं बता रहा हूँ अमेरिका कंट्री की, और क्रिप्टो स्पेस में एक बहुत ही बड़ी धूम धड़ाका होने वाला है आने वाले टाइम में, आप देखना। और यहाँ पर उसका इफेक्ट मार्केट में आपको देखने को मिल सकता है। जब 3500 से 4000 डॉलर चल रहा था तो लोग बोल रहे थे 2000 सपोर्ट लेवल है, कोई बोल रहा था 2500 है, कोई कह रहा था 1000 है, कोई कह रहा था जीरो हो जाएगा। हमारे वीडियोज आज भी पड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि मुझे सब कुछ पता है, लेकिन एक डंपिंग होती है 18000 डॉलर से 3000, 3500, 4000, यहाँ पर बहुत बड़ी बात होती है। तो एक अपॉर्चुनिटी मिली थी वहाँ पे, लोगों ने बाई किया।
अब अगेन यहाँ पर क्या हो रहा है कि जिन लोगों ने मतलब बाई नहीं किया, वही लोग कॉल मैसेज करके, वही लोग आप लोगों में पूछते होंगे, आपके सर्किल में पूछते होंगे और वही लोग बाई कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि अब उन्हें लग रहा है कि बिटकॉइन में फोमो क्रिएट हो गया है, अब बिटकॉइन ऊपर जाएगा और लोग बाई भी कर रहे हैं। तो बिटकॉइन अब इसकी वजह से हुआ है कि जो बक्ट के प्लेटफॉर्म यहाँ पर न्यूज़ आई है उसकी वजह से हो है, और उसके बाद में जो अमेरिका कंट्री ने अनाउंसमेंट यहाँ पर अमेरिका कंट्री में जो हुआ है बाइनेंस की तरफ से, उसकी वजह से ऑल्ट coin में डंपिंग आई है। और जब बिटकॉइन ऊपर जाता है तो ऑल्ट coin Dump होते हैं, तो वहाँ भी ए बी ए दोनों इफेक्ट यहाँ पर काम कर रहे हैं। और आपको अब हम बताते हैं कि बाई सेल आर होल्ड. तीसरा टॉपिक यह है, आप खुद सोचिए कि अगर आपने कोई भी ऑल्ट coin बाई किया है तो अगर अभी तक आपने एग्जिट नहीं किया है, हालांकि ऑलरेडी मैं कल ही बता चुका हूं, आज भी बताया हूं, और अगर आपने ऑलरेडी एग्जिट कर दिया है तो बहुत अच्छी बात है। अगर हो सकता है आप किसी काम में बिजी रहे हो, जॉब करते हो या कोई business करते हो, या फिर आप एक्टिव ना रहे हो, आपने सेल नहीं किया हो, ये भी हो सकता है, तो आपको डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है। अभी मार्केट डिप में आ चुकी है, यहाँ पर आपको पैनिक सेल नहीं करना है और मार्केट से एग्जिट नहीं करना है। जब इतना आपने सह लिया पाँच दस परसेंट पंद्रह परसेंट का लॉस, तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लीजिए, जब भी मार्केट ऊपर जाएगी वहाँ से एग्जिट करके बाहर हो जाना। अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर क्या करना चाहिए, बाई करना चाहिए। जी हाँ, अगर आपके पास फंड है, ऑलरेडी हमने बाई कर लिया है, हमारे पेड मेंबर्स ने बाई किया है, Free Signals में भी हमने कई सारे सिग्नल प्रोवाइड किए, वहां भी लोगों ने बाई किया होगा और उम्मीद है कि आप सभी प्रॉफिट में होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर बाई करना है, अगर आपके पास बीटीसी है, डॉलर है, कुछ भी है, तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, पार्ट्स में कीजिए। अब उसके बाद में होल्ड करने के लिए क्या आपको होल्ड करना चाहिए? जी हाँ, अगर आपने बाई कर लिया है तो होल्ड कीजिए, अगर पहले से बाई किया है फिर भी होल्ड कीजिए, क्योंकि यहाँ पर होल्ड करने का प्रॉफिट आपको दो चार दिन आठ दिन में आपको दिखाई देगा जब मार्केट ग्रीन होगी, ठीक है, तो वहां पर आप एग्जिट कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं फ्रेंड्स की अपने फ्री टेलीग्राम में बहुत सारे मेंबर्स रिक्वेस्ट किया करते हैं कि फ्री सिग्नल प्रोवाइड किया जाए। अभी हमने आपने देखा होगा जब पिछले दिनों 10-15 दिन पहले मार्केट Dump हुई थी, लगभग 30 मई के आसपास, ठीक है, 1 जून के आसपास, तो वहां पर हमने कई सारे सिग्नल प्रोवाइड किए थे, वहां से प्रॉफिट भी मिला। और ई एल एफ coin का मैं याद दिला दूं इक्कीस सौ बाईस सौ के आसपास दिया था और 4000 हिट हुआ था, मतलब 50 से 60% प्रॉफिट भी हुआ था और एग्जिट भी करवाया था। और अगेन अभी 2-3 दिन पहले हमने इसमें एंट्री अगेन ली और आज फिर से इसमें 6-7% का प्रॉफिट मिल गया और अगेन हमने एग्जिट करवा दिया। दूसरे coin की बात कर लेते हैं वान चेन। आपने देखा होगा मार्केट में अभी 2-4 दिन पहले या एक हफ्ते पहले वान चेन में बहुत बड़े-बड़े यूट्यूबर्स ने, बहुत बड़े-बड़े लोगों ने क्या किया, इसका सिग्नल प्रोवाइड किया 500 के आसपास, 490 के आसपास। हमारी एंट्री 460 पर थी, वहां से 650 गया, ऑलमोस्ट 50% प्रॉफिट। वहां से लोगों को एग्जिट करवाया। अगेन हमने आज री एंट्री करवाई थी इसमें, जी हाँ, आजकल में री एंट्री करवाई और अगेन इसमें क्या हुआ, 10-15% का प्रॉफिट अगेन हुआ और अगेन मैंने एग्जिट करवाया। अभी मार्केट फिर डंप कर गई। तीसरे coin की बात कर लेते हैं, डब्ल्यू पी आर। आपने सुना होगा बी पावर coin. 10-15 दिन पहले जब मार्केट डंप हुई थी तो 110, 115, 120 के आसपास सिग्नल दिया था और अभी परसों की डेट में यहाँ पर 207 सतोशी तक हिट हुआ, मतलब ऑलमोस्ट 90 टू 100% आपको प्रॉफिट मिला। वहां भी एग्जिट करवाया। अगेन हमने कल री एंट्री किया 170 सतोशी के आसपास और आज फिर से वो 190 प्लस गया, मतलब आज फिर से वो 20% प्रॉफिट दिया और फिर से एग्जिट करवाया। अगेन अभी डंप कर गया। क्या वजह है, यहां से क्या सीखने को आपको मिलता है? मार्केट पंप होती है हमेशा, मार्केट डंप होती है हमेशा, मार्केट में पॉजिटिव न्यूज आती है, मार्केट में निगेटिव न्यूज आती है, सब कुछ हमेशा ये चलता रहेगा, ये कोई नई बात नहीं है आपके लिए, ठीक है। आप अगर 2-4 साल के एक्सपीरियंस होल्डर हैं क्रिप्टो करेंसी में तो बहुत अच्छे से पता होगा, हमेशा मार्केट में पॉजिटिव न्यूज आती है, कभी निगेटिव न्यूज आती है, कभी बिटकॉइन पंप करता है, कभी डंप करता है, कभी ऑल्ट coin Dump करते हैं, कभी पंप करते हैं। ये सब कुछ हमेशा चलता रहेगा। जरूरी यह है कि आप एंट्री लीजिए और एग्जिट कर जाइए, तभी आपको फायदा होगा। अगर आप एक्टिव नहीं रह सकते हैं, अगर आप मोबाइल लैपटॉप पे काम नहीं कर सकते हैं, अगर आपके पास टाइम नहीं है शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करने के लिए, तो मत कीजिए। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कीजिए, मिड टर्म इन्वेस्टमेंट कीजिए। शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट होता है, 99% प्रॉफिट होता है अगर आप सही से ट्रेडिंग करते हैं, और अगर नहीं करेंगे तो हर एक coin में पंप डंप होता है, वहां पे एग्जिट करवा देता हूं और आप लोग फंस जाते हैं। अगर ऐसा आप करेंगे तो फंसेंगे हमेशा। तो जो भी coin होते हैं हम वहां पर एग्जिट बताते रहते हैं Free Telegram Group में। अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे coin की इंफॉर्मेशन मैं शेयर करता रहता हूं और मैक्सिमम वो सही के सही ही होते हैं। आप चेक कर सकते हैं। इन्वेस्ट करना ना करना वो खुद की चॉइस है, लेकिन एक बार देखना आपका फर्ज बनता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगी, उसको ज्वाइन कर लीजिए, सारी लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेंगी। इतने दिन से मैं वीडियोस नहीं बना रहा था क्योंकि मेरी तबीयत नहीं ठीक थी, लेकिन टेलीग्राम पे आपको सभी अपडेट मिल जाएंगे, तो ज्वाइन कर लीजिए। आज का वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो कर लीजिए। मिलेंगे बहुत जल्द दूसरी अपडेट के साथ में, तब तक के लिए friends take care, best of luck, have a nice day.